हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे YouTube channel MKI Game Love में। तो देर नहीं करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स आज ना हम थोड़ा सा गार्डन में चेंजेस करेंगे और ये जितनी भी लाइट है ना इसकी जगह पे हम है ना सेंसर वाली लाइट लगाकर और यहाँ पर लगा देंगे। ये जितनी भी लाइट लगी है यहाँ पर अंडरग्राउंड बहुत सारा काम करना है। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे जो रेड बटन है उसको दबा देना और साथ में वो जो बेल है उसको भी दबा देना। तो अभी हम चलते हैं और सामान लेकर आते हैं। तो देखिए अभी जो सामान मुझे ज़रूरत है, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि मेरा ये बैग खोलते हैं और इसमें ये वाला जो हमारी है इससे क्या होगा कि इसमें है फेदर फॉलिंग, तो इसकी वजह से हम ये जितने भी है ना हॉल्स इनको सबको इकट्ठा कर लेंगे और उसके बाद हम जो सामान जो मतलब हम बनाने वाले हैं वो सब इकट्ठा कर लेंगे। तो अभी क्या करता हूँ मैं सो जाता हूँ सुबह उठ के और ये सारा काम शुरू कर देंगे। तो फ्रेंड्स सुबह हो चुकी है और अब हम क्या करते हैं कि सबसे पहले ना हम वो जितने भी हमारी ये ग्लो स्टोन्स है इनको हटा देते हैं यहाँ से। तो ये ग्लो स्टोन हटा दिया एक, और फेदर फॉलिंग से ये होता है कि ये ऐसे के ऐसे ही मिल जाएंगे, तो ये सारे हटा देते हैं। तो अरे ये मारना शुरू हो गए। तो फ्रेंड्स मैंने ये सारे ग्लो स्टोन्स हटा दिए हैं नीचे से और ये कुछ ऐसा लग रहा है। और अभी हम क्या करने वाले हैं, सामान इकट्ठा करके और लेने लेकर आने वाले हैं। तो देखिए सबसे पहले जो हमें चाहिए मैंने बना के रख लिया है, ये है रेडस्टोन लैंप। इसे बनाने के लिए सिंपल सा तरीका है, आपको ग्लो स्टोन रखना है और उसके आसपास आपको रेडस्टोन रख देना है, तो उससे ये बन जाते हैं। तो अभी मैं ये सारे ले लेता हूँ। उसके बाद मैं ले लेता हूँ यहाँ से ये रेडस्टोन। तो मैं क्या करने वाला हूँ, इसको पहले हम बना लेते हैं रेडस्टोन। ओहो कुछ ज़्यादा बन गया, चलो वैसे काम तो पड़ेगा, ज़्यादा का ही काम पड़ेगा। और अब ना अभी मेरे को और क्या चाहिए, मुझे चाहिए पिस्टन्स। तो मैंने पिस्टन कहाँ रखे हैं, यहाँ देखता हूँ, यहाँ नहीं है, यहाँ रखे हैं क्या, यहाँ भी नहीं है, ये रखे 23 तो ये हैं और अभी और बनाने हैं। तो चलिए और बनाते हैं फटाफट। तो इधर देख लेता हूँ मैं कहाँ पर हो सकते हैं, यहाँ नहीं है ना, तो और कहाँ पर कहीं रख सकता हूँ क्या मैं, यहाँ देखता हूँ, यहाँ तो नहीं रख दिया, चलो नहीं है। तो अभी हम बनाते हैं हमारे जो ये हैं क्या बोलते हैं रिपीटर, ये चाहिए हमें कुछ ज़्यादा।
तो उसे बनाने से पहले मैं क्या करता हूँ, मैं सबसे पहले ना ये ग्लो स्टोन्स रख कर आता हूँ। तो इसके लिए ना ये वाला शॉवेल काम नहीं आएगा क्योंकि यार ये बहुत फास्ट है। तो एक सिंपल सा शॉवेल चाहिए मुझे, तो ये वाला ले लेते हैं इसकी जगह पर और इसको भी यहीं रख लेते हैं हम। तो अभी ना मैं क्या करने वाला हूँ कि दो दो लैंप रखूँगा हर जगह, यानी कि यहाँ पर एक और, ये भी बहुत तेज़ है यार। तो ऐसे दो चाहिए मुझे, तो अभी एक तोड़ता हूँ, ऊपर आता हूँ, इसको तोड़ देता हूँ। और ऐसे ही यहाँ पर भी चाहिए मुझे सब में, तो जल्दी जल्दी मैं सब में ना होल कर दूंगा। और उसके बाद यहाँ पर हम लगाएंगे दो दो लैंप, और वो क्यों लगाएंगे वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। तो फ्रेंड ये करने से पहले एक चीज़ ट्राई करते हैं, अगर वो चीज़ सक्सेस हुई तो बहुत ही अच्छी बात है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं लेता हूँ, अ, वैसे ये डर्ट ब्लॉक भी शायद से वही काम कर देगा, बट नहीं, हम तो चेक करेंगे उसी से। तो जल्दी मैं चलता हूँ। ओहो, तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, एक चीज़ ट्राई करने वाला हूँ, अगर उससे हमारा काम बन जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है। देखिए यहाँ से मैं लेता हूँ एक स्टोन, और उसके बाद सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये यहाँ रखते, ए, स्टोन के गया, ठीक है। सबसे पहले हम रखते हैं एक स्टोन, उसके बाद रखते हैं एक लैंप, और उसके बाद हमारे पास जो रिपीटर हैं और ये हैं, इनको हम लगाएंगे। तो पहले एक रिपीटर रख देता हूँ, एक ये रख देता हूँ, और मेरे पास कुछ और है क्या, नहीं है। तो अभी चलते हैं हम अंदर और एक लीवर लेकर आते हैं, और मुझे लगता है वो भी यही होगा। हाँ है, एक लीवर लेकर आते हैं, इसको मैं यहाँ रख लेता हूँ। चलो वापस चलते हैं। अगर इस लीवर से वो लैंप जल गया तो हमारा काम आसान हो जाएगा। हमें चल गया, चल गया, चल गया, ठीक है। हमें ज़्यादा वो लगाने की ज़रूरत नहीं है। चलो ये अच्छी बात है। आ, इसको, इन सबको मैं कलेक्ट कर लेता हूँ। चलो अब हमारा जो काम है वो हम करते हैं। तो उससे पहले ना मैं क्या करने वाला हूँ, मैं ना एक शॉवल बनाऊंगा अपने लिए। तो ये वाली भी यहीं रख देता हूँ, ये वाली भी यहीं रख देता हूँ, और एक शॉवल बनाते हैं अपने लिए, बहुत सिंपल सोबर सी। तो ये स्टिक नहीं है मेरे पास, स्टिक भी नहीं है क्या यार। तो अभी स्टिक लेने के लिए मैं क्या करूँगा, बैम्बू लूँगा, दो स्टिक ज़्यादा ही बना लेते हैं, वैसे भी बैम्बूज इतनी इकट्ठी हो रही है ना। तो इधर चलते हैं, यहाँ पर हम सबसे पहले बना लेते हैं हमारी स्टिक्स। तो ये 64 स्टिक्स बन गई है, और साथ में हमें चाहिए स्टोन। तो नहीं, हमें कोबाल्ट चाहिए आई थिंक सो। हाँ ठीक है, तो एक ये बना लेते हैं शोवेल, और बाकी का सामान हम रख देते हैं यहाँ पर। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले ना यहाँ पर इन सारे जो डबल होल्स हैं, यानी कि ये देखिए ये दो है, ये भी हो गया और ये भी हो गया, ठीक है। तो ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये वाला करना है तो एक ये, तो ऐसे करके ये जितने भी होल्स हैं ना इन सबको डबल डबल कर देता हूँ मैं।
तो फ्रेंड्स एक और चीज़ मुझे याद आई, अगर वैसा भी हो जाता होगा तो यार कितनी अच्छी बात है। क्यों मेहनत कर रहा हूँ मैं, क्यों? ये खुल गया, बस इसके ऊपर रख के देख लेते हैं अगर ये काम कर जाता है। मतलब आप, अरे बहुत बढ़िया, मैं क्यों कर रहा हूँ डबल होल। वैसे डबल होल करने का एक फ़ायदा अच्छा रहता है कि उससे क्या होता है कि ये पता चल जाता है कि हमें कहाँ पर क्या लगाना है। पर कोई बात नहीं, जहाँ तक हो गया है बहुत अच्छी बात है। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, हम ना इसके अंदर एक लाइन बनाएंगे। और कैसे बनाऊंगा मैं, मैं करता हूँ, मैं यहाँ पर कहीं पर सेंसर लगाऊंगा। अ, कहाँ लगाऊंगा मैं सेंसर लगाने के लिए भी मुझे कोई सी जगह चाहिएगी। तो चलो सेंसर के लिए देखेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, ये लेता हूँ हाथ में, एक और गड्ढा करता हूँ और ऐसे करके ना मैं शुरू हो जाता हूँ ऐसे। और इसको खोदना है कहाँ तक, बिल्कुल एंड तक। और उसके बाद फिर उसके आगे देखेंगे हम। तो ये देखिए ग्रीन ब्लॉक्स अलग ही दिख रहे हैं। आई थिंक फ्रेंड मेरा ये हो चुका है। हाँ ठीक है, ये वॉल आ गई है और इसकी जगह पर ये लेकर ये फिल कर देते हैं। और अभी क्या करना है मेरे को, ये वाला भी तोड़ना है, ये सारे। तो मैं एक काम करता हूँ, वापस से अपनी वाली वो लेता हूँ। थोड़ा सा कन्फ्यूजन होता है कि यार ये नहीं तो ये करें, ये नहीं तो ये करें। अभी क्या करने वाला हूँ, मेरे को जो चीज़ समझ में आ रहा है, अ, अगर मैंने ये सारे तोड़ दिए तो मुझे वापस से काउंट करने पड़ेंगे कि कितना क्या करना है। तो अभी इनको नहीं तोड़ूंगा, आखिरी में इनको तोड़ूंगा जब हमारे ग्लोस्टोन्स लग जाएंगे। वैसे हम ये भी कर सकते हैं कि हम यहाँ पर सारे पे ग्लोस्टोन लगाकर और उसके बाद हम इसको तोड़ दें। तो हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले ऊपर चलेंगे, ठीक है, और यहाँ सारे होल्स में ना हम लगाएंगे ग्लोस्टोन्स, सॉरी ग्लोस्टोन्स नहीं, इनको बोलते हैं रेड स्टोन लैम्प। तो ये रेड स्टोन लैम्प लगाऊंगा मैं हर जगह पर कुछ इस तरह से। और रात होने वाली है और रात में बिल्कुल नहीं रुकना है क्योंकि यहाँ बहुत अंधेरा रहेगा और अंधेरा अगर रहेगा तो ज़ॉम्बी स्पॉन होंगे, तो उस चीज़ का ध्यान रखना है। तो रात होते से ही मैं सो जाऊंगा जल्दी से। तो अभी तो ये लगा देते हैं। तो फ्रेंड सुबह हो चुकी है और अभी ना मेरे को एक चीज़ और करना था, जो चीज़ मैं भूल गया था, अच्छा हुआ याद आ गया मुझे कि मैंने इन सब पे लगा दिया है। वैसे कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हाँ अगर मैं ना इन सबको नहीं लगाता तो मुझे ये पता चल जाता कि कहाँ पर हॉल करना है कहाँ पर नहीं। तो चलो देखते हैं। तो अभी क्या कर रहा हूँ मैं, ऐसे हॉल करते जा रहा हूँ और ये देखिए ये सारे मुझे मिलते जा रहे हैं ऐसे कुछ। और पहुंच गया शायद से आखिरी तक, नहीं ये आखिरी होगा। तो मैं इधर होल कर देता हूँ और ऊपर चल के देखते हैं। हाँ ये लास्ट है। तो अभी ऐसे तोड़ता हूँ मैं, जल्दी से सारे तोड़ देता हूँ।
तो फ्रेंड्स मैंने ये कर दिया है और ये कुछ ऐसा लग रहा है। ये देखिए सारी लाइन में नीचे मैंने दो दो होल कर लिए हैं। वो सब इसलिए करे हैं मैंने ताकि आ, मुझे आने जाने में भी इजी पड़े और ये सारा काम भी होता रहे। और अभी शायद से शाम होने वाली है, चलो देखेंगे जो होगा। तो अभी क्या करना है मुझे, आ, मैं तो स्टोन लगाऊंगा यहाँ पर। स्टोन से क्या होता है कि एक अलग रहेगा तो पता चल जाएगा, डर्ट में समझ में नहीं आएगा किधर क्या करना है। तो मैं ना सबसे पहले तो ये जो डर्ट है इस डर्ट को फेंकता हूँ यहाँ पर। ये गई और ये भी गई, ये और ये भी डाल देते हैं। अभी इनकी भी ज़रूरत नहीं है और, और किस चीज़ की ज़रूरत नहीं है, लीवर की नहीं है, टॉर्च की नहीं है। चलो तो अभी हम क्या करने वाले हैं, यहाँ से हम उठाएंगे हमारे स्टोन, और स्टोन की जगह अभी हमारे पास ये बहुत बहुत ज़्यादा मात्रा में, तो अभी मैं दो स्टैक ले लेता हूँ, बहुत है दो स्टैक तो, क्योंकि इतना ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो और अभी ना हम शुरू करेंगे। तो अभी मेरा जो मतलब मेन स्विच रहेगा वो यहाँ कहीं रहेगा इस साइड से मतलब, तो ये मेरा मतलब इधर से मेरे को उस साइड पोजीशन पे बनाना है। तो जहाँ जहाँ कनेक्शन होते जाएंगे ना वहाँ वहाँ मैं चेंजेस करता जाऊँगा। जैसे अभी ये तोड़ देता हूँ और ये तोड़ देता हूँ, यहाँ से अंदर घुसने का काम होगा। तो अभी सबसे पहले मैं सबके नीचे ना स्टोन्स लगा देता हूँ। तो ये जैसे पहला लग गया और मैं ना उल्टा चलूँगा। कैसे उल्टा चलूँगा, ऐसे। तो ये पहला लग गया। अरे मैं क्या कर रहा हूँ यार, ठीक है। तो ये पहला लग गया और उसके बाद ये लगा, ये लग गया। ऐसे करके ना मैं सब में जल्दी जल्दी लगा देता हूँ।
तो फ्रेंड्स सारे लैंप्स के नीचे मैंने ये स्टोन्स लगा दिए हैं। अब हम क्या करने वाले हैं, क्योंकि हमारे पास ना सबसे ज़्यादा ये स्टोन है, तो हम ना इन स्टोन नहीं, मेरे पास शायद से सबसे ज़्यादा सैंड है, तो हम क्या करने वाले हैं, यहाँ सारी जगह पर सैंड डाल देंगे ताकि हमें याद रहे कि हमने जो वायरिंग करनी है वो कहाँ कहाँ तक रहे। तो अभी मैं क्या करने वाला हूँ, जैसे ना मेरा ये और ये और ये तो नहीं, हाँ ये वाला रख लेते हैं, ये वाला हटा देते हैं, ये अभी ज़रूरत नहीं है। और उसके बाद ना हम यहाँ चलते हैं, और अभी मेरे पास अभी मतलब थोड़ी टाइम के लिए मेरे को डर्ट की ज़रूरत नहीं है, तो ये भी हम यहाँ रख देते हैं। और अभी हम क्या लेने वाले हैं, हम लेने वाले हैं दो चार स्टेक सैंड के, क्योंकि इसकी बहुत ज़रूरत पड़ने वाली है। तो एक दो, अरे हम्म, ये मैंने ले लिए हैं स्टैंड सैंड। और अभी हम क्या करने वाले हैं, इस सब पे सैंड लगाने वाले हैं। मैं दो स्टेक और ले लेता हूँ यार, कम पड़ जाएगी तो बीच में फिर आना पड़ेगा। ठीक है, तो अभी हम क्या करने वाले हैं, इस पूरे पे सैंड लगाने वाले हैं। तो अभी चलते हैं हम फटाफट फटाफट। तो अब कैसे सैंड लगाएंगे हम, देखिए मैं लगाऊंगा, अरे लग जा, ये एक लग गई, ये लग गई, और ऐसे करके मेरे को सैंड लगानी है। तो ये लग गई, देखिए ये हमारी ट्रेल बनना शुरू हो चुकी है। ये कुछ ऐसी लग रही है, इससे क्या पता रहेगा कि हमने कोई से दूसरे कलर के, मतलब हम अलग करेंगे ना तो अलग दिखेगा कि हाँ हमें यहाँ यहाँ पर वायरिंग करनी है। तो अभी ये देखो, ये कुछ ऐसा लग रहा है और ये फिल हो गया। तो ऐसे करके पूरे उसमें मैं फिल कर देता हूँ।
तो फ्रेंड्स ये भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। इस वाइट लाइन पर हम हमारा जो कनेक्शन है वो करेंगे। और मैं एक बार चेक कर लेता हूँ कहीं पर रह तो नहीं गया। वैसे मुझे नहीं लगता है कहीं पर रह गया होगा, क्योंकि देखिए, अ, ये यहाँ से कनेक्शन है और इसको मैंने यहाँ से दिया है। और ये देखिए आप, मैंने यहाँ एक्स्ट्रा कर दिया है। हाँ ये ठीक है। और तोड़ के ऊपर चलते हैं। तो इधर भी मैंने एक एक्स्ट्रा डाल दिया, ये डाल दिया, ठीक है। और इधर मैंने एक्स्ट्रा नहीं डाला है ना, हाँ नहीं डाला है। ये जो जगह थी ना, यहाँ पर क्या हुआ था कि ये मतलब इस जगह पर ना मैंने ढंग से खोद नहीं पाया था, तो इस चक्कर में वो पहले से ही था जितना मुझे चाहिए था, तो वाइट लाइन नहीं हो पाई। इधर भी देखो ये रहे दो ग्रीन और ये, और इधर की लाइटें मैं बाद में चेंज, चेंजेस करूँगा उसमें। और अभी देखिए इधर के ये है और ये यहाँ से यूँ गए, और ये वाइट लाइन यहाँ देखिए, वाइट लाइन की ज़रूरत नहीं है बट ये यहाँ है, तो ये लग गई मेरी। और ये बीच में होल क्यों जा रहा है, इसको पैक कर देते हैं, ठीक है। और बाकी तो कंप्लीट, चलो देखेंगे जब जैसा अपना सिचुएशन बैठेगी। तो अभी हम करने वाले वायरिंग, और वायरिंग करना सिंपल भी है और थोड़ा सा मुश्किल तो नहीं कह सकते, बस थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा कि किस तरफ उसका मुंह रहेगा। तो अभी मुझे चाहिए रिपीटर, ढेर सारे रिपीटर। तो रिपीटर के लिए मेरे पास सिर्फ 23 रिपीटर्स ही हैं अभी। तो कहाँ गए मेरे रिपीटर, मैंने कहाँ रख दिए मेरे रिपीटर, ये रहे, सॉरी। <laughs> तो देखो रिपीटर बनाने के लिए जो सामान चाहिए ना हम लेते हैं। सबसे पहले तो उसमें चाहिए हमें स्टोन, तो 3 स्टैक स्टोन के ले लेते हैं। और उसके बाद चाहिए हमें टॉर्चेस, तो इधर देखते हैं इधर है क्या, इधर भी नहीं है, इधर है क्या, नहीं है। तो इधर से हम ये ले लेते हैं और चलते हैं इस साइड। और अभी हम यहाँ से लेंगे ये बैम्बू, चलो इतने सारे ले लो। और हम ढेर सारी स्टिक्स बनाएंगे सबसे पहले तो। तो स्टिक बनाने के लिए, अरे हाँ, तो ये गए 1 2 3, चलो बस इतनी बनेगी। तो इस वाली को हम यहाँ फेंक देते हैं। और अभी हम बनाते हैं हमारा रेडस्टोन टॉर्चेस। तो ये बन गई, ये गई, कितनी बन गई, और ये गई, और ये लेते हैं। कितने हो गए मेरे पास, 64 प्लस 23, ये गई, और कुछ नहीं बना सकते क्या अभी? तो मैं यहाँ से लेता हूँ, स्टोन होंगे यहाँ है, 3 स्टैक ले लेते हैं। तो ये लिए मैंने और ये बना लिए। तो अभी मेरे पास काफ़ी तो नहीं कह सकते हैं, बट हाँ मुझे ऐसा लगता है मेरा काम चल जाएगा इससे। तो देखिए अब रिपीटर्स कैसे लगाने, रिपीटर लगाना है जिस साइड, जैसे मैं उस साइड लाइन डाल रहा हूँ ना, तो इधर मुँह करके ये पहला और ये, और ऐसे करके ना इसके मुंह की तरफ डालना है सारे मेरे को। तो कोई सा भी कहीं से भी टॉर्च दो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि सब ना एक जगह से ही कनेक्शन होने वाला है। बस ये ध्यान रखना है जिधर मुंह दे रहे हैं ना वो थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। तो जैसे ये यहाँ गया और ये वाला यहाँ गया, अब ये वाला ऐसे और ऐसे, और बीच की लाइन के लिए क्या करने वाला हूँ मैं कि सबको ना इधर से कनेक्शन दूंगा मैं। तो ये देखिए ये सारे इधर चल रहे हैं, और गलत भी लग जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। बाद में क्या करना कि जहाँ से ला-, वायरिंग करो ना, वो वायरिंग थोड़ी सी देख लेना अगर आप भी ऐसा करना चाहते हो तो। वैसे ये बहुत अच्छा तरीका है, अच्छा लगता है ऐसे। अ, जब स्विच ऑन करेंगे तो सारी लाइटें जल जाएंगी। या तो वो कर सकते हैं, या फिर मैं सोच रहा हूँ सेंसर वाला, तो सेंसर वाला भी बना सकते हैं। सेंसर वाला ही बनाएंगे हम, सेंसर वाला ही बनाएंगे। तो अभी क्या करना है, ये लास्ट लाइन है, तो इस लास्ट लाइन से देखिए ये कनेक्ट हो रहा है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, ये लास्ट लाइन से यहाँ ऐसे करूँगा, ये ऐसे जाएगा ऐसे, ठीक है। और अभी इधर नहीं ज़रूरत है, चलो। तो अभी ये वाला हो गया था ना, तो अभी और वैसे मैं ना ग्लो स्टोन भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं ये लैंप वाला इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़े से दिन बाद ना सब कुछ एचडी में दिखाने वाला हूँ, मतलब मैं थोड़े से शेडर वेडर यूज़ करने वाला हूँ। अभी उसमें थोड़ा सा टाइम है, ज़्यादा नहीं। तो वो शेडर में क्या होगा कि ये जो स्टोन्स और लाइट होती है ना, ये बहुत ज़्यादा ग्लो करती है, तो उससे बचने के लिए ये सब करने वाला हूँ मैं। देखिए अब यहाँ पर ज़्यादा डिस्टेंस है ना, तो एक यहाँ पर लगा देते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो रेड स्टोन है वो 15 पे ही काम करता है और ब्ला ब्ला ब्ला, तो वो सब कुछ यहाँ पर काम कर जाएगा। तो अभी ये देखिए ये दो लग गए। अब मेरा क्या करूँगा, यहाँ से कनेक्शन यूँ निकालूंगा जो कि जाएगा यहाँ। तो मैं क्या करता हूँ, आई थिंक 15 हो जाएंगे। हाँ तो ये करा, ये कर दिया, ठीक है। यहाँ पर नहीं है, और एक यूँ डाल देता हूँ, और यहाँ से कनेक्शन अपना, ये थोड़ा समस्या हो जाएगी। तो हम क्या करने वाले हैं, हम इसको थोड़ा सा बाईपास करेंगे। यहाँ से एक कनेक्शन यहाँ और एक कनेक्शन यहाँ से यूँ निकल जाएगा। तो ये काफ़ी दूर पड़ रहा है, तो मैं यूँ कर देता हूँ और ये लगा देता हूँ। उसके बाद यहाँ क्या करा है मैंने, ठीक है। तो अब ये वाला कनेक्शन मैं, अरे मैंने कहीं पे भी लगा दिया। तो अभी ये वाला कनेक्शन हम यहाँ ऐसे देंगे, ऐसे देंगे और ऐसे यहाँ पर ऐसे लग जाएगा। उसके बाद ये और ये लास्ट वाला ऐसे और ये वाला भी ऐसे। आई थिंक मेरे ना ये रिपीटर सारे लग चुके हैं, एक बार चेक करना है। तो इधर चेक है, इधर चेक है, ये चेक है, ये चेक है, तो इधर तो सारे चेक लग रहे हैं मुझे, और ये वाले भी सब सही है आई थिंक। और इधर भी लगा दिए हैं मैंने, ये भी लग, चलो लग चुके हैं, मुझे ऐसा लगता है लग चुके हैं। तो अभी हम क्या करने वाले हैं, वायरिंग करने वाले हैं। तो वायरिंग के लिए मेरे पास अभी ज़्यादा नहीं लग रहा, हाँ हो जाएगा वैसे काम। तो चलो वायरिंग करके देखते हैं, और बाद में क्या करेंगे, बाद में नहीं, सबसे पहले हम क्या करते हैं कि मेरा जो लीवर है जो कि मैं वहाँ छोड़कर आ गया, मैं चाहता हूँ कि ये सब है ना जब हम वायरिंग करें तभी चेक कर लें कि चालू है कि नहीं, क्योंकि बाद में वायरिंग का पता नहीं चलता है कहाँ से क्या दिक्कत आती है। तो ये हम लेते हैं एक, और इसको हम रख देंगे यहाँ पर, और अब ना हम इसको ऑन कर देंगे और फिर वायरिंग करना शुरू करेंगे, तो पता चल जाएगा कि कहाँ पर हमारा कोई सा मतलब दिक्कत विक्कत है, तो वो पता चल जाएगा जल्दी। तो ये देखिए, और ये ऑन कर दिया, ये वाला ऑन हो गया है। अब यहाँ से तीन तार लगा देते हैं, वो ऑन हो गया, वेरी गुड। देखिए अब ये हमारा ये जो है ना ये रह गया है, तो इस वाले को हम एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, यहाँ कोई सा भी नहीं है ना, तो ये जगह क्यों कर रखी थी, ये कर दिया, और यहाँ एक रिपीटर लगा दिया, और ये देखिए ये भी चालू हो गया, ये भी चालू हो गया। अभी मैं बाहर निकलता हूँ, और उसके बाद ये वायरिंग ये भी चालू हो गया, और ये भी कनेक्ट सही हो गया अपना, ये भी सही हो गया है। अरे कहाँ लगा दिया। उसके बाद ये वाली वायरिंग कहाँ से कर रखी है मैंने, यहाँ से कर रखी है, तो यहाँ की ज़रूरत नहीं है, चलो अच्छी बात है। ये कनेक्ट, तो ऐसे मैं सारे चेक कर लेता हूँ फटाफट। तो फ्रेंड्स हमारे ये जो सारे हैं ये कंप्लीट हो चुके हैं, और ये देखिए ये कुछ ऐसा लग रहा है। अभी हम एक चेक कर लेते हैं कि कोई सा रह तो नहीं गया है, वैसे तो नहीं लगता मुझे कि कोई सा रह गया होगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये कुछ ऐसा लग रहा है, और फिर थोड़ा सा आगे पीछे देख कर ना मैं ये एक काम करूँगा कि ये जो अ, ये जो इस पे फाउंटेन पे जो लाइटें लगी है, मैं सोच रहा हूँ उनको भी automatic कर देंगे और ऐसा कुछ कर देंगे। तो ये देखिए अभी ऐसा लग रहा है। और ये वाली जो आपको लाइटें दिख रही है ये ना एक मोड से आई हैं, और वो मोड का मैं आपको डिस्क्रिप्शन में नाम दे दूंगा, तो आप ना वहाँ जाके और अगर आपको पसंद आती है तो आप ले सकते हैं। मैंने देखिए ये लाइटें लगा रखी है, और ये बहुत सिंपल थी, इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है, क्योंकि ये यूज़ होती है आई थिंक एक ग्लो स्टोन और साथ में आ, कुछ कोई सा भी वुड लॉक ऐसा कुछ है, तो ऐसे ही ये आप बना सकते हो। एक से चार बन जाती है। तो ऐसी बहुत मतलब बहुत इजी है बनाना और देखिए कितना अच्छा है। और ये ना जब आप इसको फ्लैट में लगाएंगे तो ये ऐसी दिखेगी, और जब आप इसको खड़ी लगाएंगे देखिए ये कितनी प्यारी लग रही है यहाँ पर लाइट। ये देखिए यहाँ पर भी लगा दी मैंने, एक यहाँ पर लगा रखी है। और अगर आप इसको ना इसमें लगाएंगे खड़े में, तो देखते हैं हम कहीं पर लगा रखी होगी मैंने, तो चलते हैं यहाँ कहीं पर मैंने लगा रखा है क्या, यहाँ नहीं लगाई। देखिए यहाँ पर भी मैंने ये लगा रखी है, तो इधर ये, ये यहाँ पर भी लगा रखी है। और खड़े पे हाँ मुझे पता है कहाँ लगा रखी है मैंने। तो आप ना वैसे लगाओगे तो देखिए ये, तो अगर आप इसको ऐसे लगाओगे तो ये ऐसी दिखेगी, और अगर फ्लैट लगाओगे ऊपर या नीचे तो ये ऐसी दिखेगी। तो कितनी सुंदर लगती है। तो इसका आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हैं। और अभी मैं ये यहाँ रख लेता हूँ और इसको खा लेता हूँ। तो फ्रेंड्स अभी हमारा है ना वो काम तो हो चुका है, अब हम उसको स्विच ऑफ और ऑन करके देखते हैं। आ, मुझे लगता है कुछ मज़ा आने वाला है, जब सब लाइटें एक साथ बंद हो जाएगी ना तो अच्छा लगेगा। तो ये रही और ये बंद, और अंधेरा हो गया है, अभी हो रहा है, धीरे धीरे हो रहा है, धीरे धीरे ये सारी बंद हो जाएंगी। अरे यार अभी तक नहीं हुई, ऐसा क्यों, ऐसा कैसे हो सकता है? आई थिंक ये इसकी वजह से, ये वाले पोर्शन की वजह से ना दिक्कत हुई है। तो वही तो मैं चेक करना चाहता था। देखो अब लाइट बंद हो गई है। तो क्या करने वाले हैं हम यहाँ पर ना एक टेम्परेरी कुछ सिस्टम बनाएंगे। कैसे बनाएंगे देखिए, यहाँ मैं ये ब्लॉक रखता हूँ और कुछ, अरे यार कैसे करा जाए, कैसे करा जाए। चलो पहले लाइट ऑन करता हूँ, नहीं तो ज़ॉम्बीज स्पॉन होने लग जाएंगे इस अंधेरे में। देखो पूरा अंधेरा हो चुका है। तो अभी मैं ऑन कर देता हूँ इसको, ये वापस ऑन हो गए सारे। और अब क्या करने वाला हूँ मैं, यहाँ पर थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा, जिसकी वजह से ना ये वाली वायरिंग और ये वाली वायरिंग टच नहीं होनी चाहिए। तो हम क्या करते हैं, ये तोड़ते हैं, यहाँ पर ऐसे लगाते हैं, ये तोड़ते हैं और यहाँ से कुछ ऐसे करता हूँ मैं, एक सेकंड अभी समझ में आ जाएगा। और ये वाला तोड़ता हूँ, ठीक है, ये तोड़ा, ये गया, ये गया, अरे ठीक है। और अब बंद करके देखते हैं, अगर ये वाली बंद हो जाती है तो मतलब हमारा काम सही हो गया है, नहीं तो फिर अभी तो नहीं, बाद में देखूंगा उसको, पहले चेक कर लेते हैं हम। लाइट बंद हुई, हो गई, हो गई, हो गई, हो गई, हमारा मिशन सक्सेसफुल हुआ। और फ्रेंड्स ऐसे का ऐसे ही ना मैं इन लाइट्स में, इन लाइट्स में और इन में, मतलब इस घर का पूरा जो लाइट्स है यहाँ के नहीं, सिर्फ बाहर बाहर की है, वो एक स्विच से बना दूंगा। अभी हम बनाते हैं एक सेंसर। तो डे लाइट सेंसर कैसे बनाते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं डे लाइट सेंसर, ये रहा। तो ये कैसे बनता है, ठीक है, बस इन चीज़ों से बनेगा क्या? अरे ये तो बहुत सिंपल है। तो चलो अभी क्या करता हूँ मैं, यहाँ से ये सारा सामान ना यहाँ डालता हूँ, अभी इसकी ज़रूरत नहीं है मुझे। और ये भी, ये भी, और ये, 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 ये है ना, ये भी। और अभी लेते हैं हम ये। तो एक काम करता हूँ मैं, एक ब्लॉक से मेरा काम हो जाएगा, सिर्फ एक ही तो सेंसर चाहिए। और साथ में मुझे चाहिए ग्लासेस, तो 3 ग्लासेस ले लेते हैं। और साथ में मुझे चाहिए स्लैब, तो स्लैब मुझे मिलेगी कुछ यहाँ से। तो यहाँ पर मैंने स्लैब रख रखी है, ये देखो 1 2 3। मुझे सिर्फ एक सेंसर की ज़रूरत है और मैं सोच रहा हूँ सेंसर को हाइड करके भी देखेंगे, क्या पता अगर काम कर जाता है तो बहुत ही अच्छी बात है। इसको यहाँ रखते हैं, इसको यहाँ रखते हैं। तो अरे ब्लॉक ऑफ क्वार्ट्ज से, अरे यार ये मजाक अच्छी नहीं लगी। अच्छा इससे आप वो नहीं कर सकते क्या? चलो अच्छा हुआ पता चल गया, नहीं तो मैं ढेर सारे बना बना के रख लेता। वैसे अभी मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, मेरे पास ये जो है ना इनको मैं तोड़ तोड़ के और, अ, कहाँ रखूँ यार, 3। और ये वाली इसमें काम नहीं करेगी, नहीं करेगी। तो अभी मैं क्या करता हूँ, मेरी जो पुरानी वाली एक्स है उसको मैं यूज़ करूँगा यहाँ पर, ये वाली, और इसको मैं यहाँ रख देता हूँ। और ये गया, ये गया। चलो फ़िलहाल काम आ गए और अच्छी हुई कि पता, अच्छा हुआ कि पता चल गया। तो अभी क्या करने वाले हैं हम, एक यहाँ, यहाँ और ये यहाँ, और ये हमारा डे लाइट सेंसर बन चुका है। तो अभी हम डे लाइट सेंसर को यूज़ करेंगे। तो अभी फ़िलहाल के लिए जस्ट हम चेक करने के लिए ना इसको तोड़ते हैं और यहाँ पर ऐसे कर देते हैं, ठीक है। और ये देखिए ये बंद हुए फिर चालू हुआ है। अब हम क्या करने वाले हैं कि हम लेने वाले हैं डर्ट, वैसे भी हमें डर्ट लगाना है। हम उस सेंसर को चेक कर लेंगे, अगर उसके ऊपर डर्ट लगा देते हैं तो वो काम करता है कि नहीं करता है। तो अभी हम इधर चलते हैं, हमारे पास इधर डर्ट है, देखो कितने सारे डर्ट्स हैं। और ये डर्ट्स, अरे यार और चाहिए, डर्ट की तो बहुत ज़रूरत पड़ेगी, और कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा खासा ले लेते हैं, ठीक है। तो ढेर सारे डर्ट्स ले लिए हमने। अब हम उसे पैक करके देखते हैं, अगर वो फिर भी काम कर रहा है मतलब बहुत ही अच्छी बात है, और नहीं कर रहा है तो मतलब कर रहा है, वो डेलाइट सेंसर काम कर रहा है। अ, देखते हैं सुबह होने का इंतज़ार करते हैं, अगर सुबह भी ये चल रहा है तो मतलब कर गया काम, बहुत अच्छी बात है। तो अभी फाइनली इसको मैं पैक कर देता हूँ। तो ये शुरू हो चुका है मेरी पैकिंग।
तो फ्रेंड्स मैंने इसको पैक कर दिया है और ये कुछ ऐसा लग रहा है। अब ये automatic चलेगा और देखिए automatic नहीं चल रहा है। अगर मैं इसको तोड़ूंगा ना तो ये बंद हो जाएगा, यानी कि ये सेंसर यहाँ पर नहीं लगाना है, मुझे ऐसी जगह लगाना है जहाँ पर ना इसके ऊपर मतलब खाली रहे और कुछ नहीं, ज़्यादा इतना दिक्कत वाली बात नहीं है। तो मैं क्या कर सकता हूँ अभी मेरे पास, अच्छा ये मैंने भूल ही गया था मैं कि अभी इतनी सारी जगह और बची है। तो फ्रेंड्स क्या करने वाला हूँ मैं, इसको ना ऐसी जगह ढूंढने वाला हूँ जहाँ पर इसको लगाया जा सके। और उसके बाद अ, उसके लिए ना देखिए वायरिंग ज़्यादा जाएगी तो इतना दूर तो मैं नहीं करने वाला हूँ, यहीं कहीं आसपास ही कुछ जगह जगह देखूंगा और उसके आसपास कुछ फिल कर दूंगा, तो जिससे वो मतलब कुछ नुकसान ना हो उसका। तो अभी देखिए ये सुबह का टाइम है और ये सारी लाइटें बंद है, रात होएगी और ये लाइटें चल जाएंगी, तो देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो अभी इसकी मैं जगह ढूंढूंगा, अभी तो मैं सोच रहा हूँ कहाँ लगाऊँ इसको। अ, फ़िलहाल तो इसको स्लैब के नीचे भी लगा सकते हैं, हाँ ये भी हो सकता है। तो इसको क्या करूँगा मैं, यहाँ कहीं पर या फिर इसके पीछे ऐसे कुछ कोई सी जगह पे लगा दूंगा। तो उसके बाद ना ये वाला काम तो हमारा ख़त्म हो चुका है। और अब मैं आपको एक चीज़ बताने वाला हूँ। देखिए सबसे पहले तो ये, ये मेरा एक और मोड है जो मैंने पहले से ही डाल रखा है, जिससे स्टेयर्स और वो मतलब टेबल और चेयर और ये सारी चीज़ें बनती ना, डेकोरेटिव आइटम्स, उसका ही है ये। तो उसमें ये भी था तो मैंने एक ये बना लिया। उसके बाद चलते हैं अंदर देख लेते हैं मैंने और कुछ किया, कुछ करा था कि नहीं करा था, इसमें नहीं किया था यहाँ तो। और उसके बाद इधर तो फ्रेंड्स है ना, अभी आपको एक इम्पॉर्टेंट बात बतानी है, तो इधर चलते हैं हम। तो क्या हुआ था कि यहाँ पर ना इस पूरे में देखिए यहाँ पर अभी कितने गोलेम हैं, एक, और अभी फ़िलहाल एक है, है ना, और ये दो है। तो गोलेम कितने सारे यहाँ पर बहुत सारे जनरेट हो गए थे, एक नहीं काफ़ी जनरेट हो गए थे। इसकी वजह से जो मेरा यहाँ पर आयरन फार्म था वो सक्सेस नहीं हो पा रहा था और वो काम नहीं कर रहा था। तो, तो उसमें ये प्रॉब्लम थी कि उसे विलेज से थोड़ा सा दूर बनाना पड़ता है। तो मैंने क्या करा, उसे कुछ ज़्यादा ही दूर बना दिया। तो देखो कहाँ बनाया मैंने, मैं आपको बताता हूँ। तो इधर चलते हैं और ये हमारा घर है और इसके सामने देखिए मैंने यहाँ जाकर इसको वापस से बनाया पूरा का पूरा, और ये यहाँ जाके अच्छे से वर्क कर रहा है। अब इसके नीचे मैंने क्या किया, इसके नीचे ना मैंने पूरी वायरिंग करी है, इसके नीचे पूरी वायरिंग है और वो वायरिंग जाकर हमारे उसी वाले पे मिल रही है। और ये मोड था आपको पता ही है। तो देखिए इस वायरिंग में ना ये दो जगह है, एक तो ये यहाँ पर, और इतना लंबा ना वायरिंग नहीं हो पा रही थी सिंगल, तो मैंने एक यहाँ सिस्टम बनाया है, यहाँ पर उसका एक ये देखिए नीचे नेटवर्क केबल, नेटवर्क कनेक्टर है, और एक ये हो गया। और मैं थोड़ा सा उड़ने की कोशिश करता हूँ, उड़ गया, ठीक है। तो एक नेटवर्क केबल ये है, ये जा रही है कुछ ऐसे, और ये रही दूसरी नेटवर्क। तो मैंने दो नेटवर्क केबल लगाई है, उसके बाद जाकर ना ये यहाँ पर अटैच हो गया। तो एक चीज़ मैंने ये करी थी, ये बहुत ज़्यादा काम का था। तो फ्रेंड उसके बाद जिस नहर पे मैं ये काम कर रहा हूँ, देखिए मैं इस नहर का बता देता हूँ आपको। इस नहर पे मैं जो काम कर रहा हूँ अभी आ, सही पहुँच जाना। तो अभी मैंने क्या करा है, अच्छा खासा इसको काट लिया है, देखिए वहाँ से और नीचे तक काट लिया है। और उसके बाद ना मैंने क्या किया है कि इसमें पानी भी लगा दिया है। ये मतलब पूरा नहीं हो पाया है अभी तक, तो देखिए ये कितना गहरा है और अभी चल रहा है काम। उसके बाद मैंने ये केल्प लगाए हैं। ये केल्प इसलिए लगाया जाता है, देखिए वाटर का ये सिस्टम होता है, मैं आपको बताता हूँ कि वाटर अगर आपको लगाना है तो आप एक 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 कभी फिल नहीं कर सकते। मैंने क्या करा है, इस वाली लाइन पे और इस वाली लाइन पे मैंने वाटर लगाया, बीच में मैंने डर्ट लगा दी। डर्ट क्या है, बहुत जल्दी से फिल हो जाती है, तो मैंने डर्ट लगा दी। और उसके बाद क्या किया गया कि वो डर्ट की वजह से ना ये तो फिल हो जाएगा वाटर, तो उसके बाद मतलब मैंने नीचे से डर्ट हटा दी और उसके बाद ये वाटर तो ऐसे ही दिखेगा, जैसे ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, ये देखिए सेम दिख रहा है, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा बिल्कुल सेम दिख रहा है। बट इसमें डिफरेंस ये है कि ये सिर्फ ऊपर की लेयर वाटर की है। अगर मैं इसको ऊपर के ले, लेयर पे मैं अगर आ, कोई सा भी ब्लॉक लगाऊंगा ना तो नीचे उसके नीचे ना पूरा गैप हो जाएगा। और इधर साइड जो है ना ये पूरा वाटर है, देखिए यहाँ पर पूरा वाटर है। और इसकी वजह से ये फ़ायदा होगा कि यहाँ पर थोड़ी देर बाद फिशेज़ और भी बहुत सारी चीज़ें आ सकती है और हम थोड़ा सा इसको कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर अलग है और वहाँ पर अलग है, तो ये डिफरेंस होता है इन दोनों में। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही और बस यही काम था तो हो चुका है। तो फ्रेंड्स अगले वीडियो में मिलेंगे और जल्दी से जल्दी मैं आपके लिए पूरा एचडी में लाने वाला हूँ, तो वेट कीजिए शेडर के साथ, मतलब एचडी में और क्या, तो शेडर के साथ। और सोच रहा हूँ कि मैं टेक्सचर्स भी यूज़ करूँ, बट मुझे इतना पसंद नहीं है टेक्सचर्स, तो देखेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही और गुड बाय।